हे गाईस वेलकम टो अर्चैनल आज किस बायोग्राफी वीडियो में अपन बात करने वाले विराट कोहली के बारे में जिसमें अपन देखेंगे उनकी एज, गल्फ्रेंड, वाइव, फैमिली, इंकम, कार कलेक्शन, हाउस और साथी बात करेंगे उनके क्रिकेट करियर के बा विराट का जन्म 7 नवंबर 1988 को हुआ था, अभी 2021 में वे 33 सल के हो चुके हैं, विराट का जन्म देहली में हुआ था, साथी उनका होमटाउन भी देहली में हैं, उन्होंने अपनी स्कूलिंग विसाल भारती पब्लिक स्कूल देहली से कंप्लेट की है, साथी आपको बता द विराट ने 3 साल के उम्र से ही क्रिकेट खेलना चालू कर दिया था, उनके क्रिकेट के प्रती इस तरह लगाव को देखते हुए, उनके पिता ने विराट को देहली क्रिकेट अकाडमी जोइन करा दिया, तब विराट के वल 9 साल के थे, जहां विराट को राजकुमार सर्मा ने ट्रेनिंग दी जिसके बाद साल 2002 में विराट ने अपने क्रिकेट करियर की शुरुवात की तब विराट को दहली के अंडर 15 में सामिल कर लिया गया था उस समय विराट ने सबसे पहले पॉली उम्रीगर ट्रोफी के लिए प्रोफेशनल क्रिकेट खेला था साल 2004 के आखरी तक विराट को अंडर 70 दहली क्रिकेट का सदश्च बना लिया गया था जहां विराट को विजय मर्चन ट्रोफी के लिए खेलना था इस चार मैच की सिरीज में विराट ने 450 से भी जादा रन बनाई थे जिसके बाद साल 2006 में विराट के पिता की मरत्यू हो गई जिसकी वजह से विराट तूट चुके थे लेकिन इसी साल विराट को अंडर 19 में सेलेक्ट कर लिया गया था और विराट को मैच खेलने के लिए इंगलेंड भेज दिया गया जहां विराट ने तीन वंडे मैचेस में 105 रन बनाए थे साल 2008 में विराट को इंडिया की अंडर 19 टीम का कैप्टन बना दिया गया जिसमें विराट को मलेशिया में होने वाले अंडर 19 वर्लकप की कपतानी करनी थी जहां विराट का प्रदर्शन कापी अच्छा रहा जिसके बाद साल 2009 में लेकिन इंडिया टीम के ओपनर सहवाक और तेंदूल कर दोनों ही घायल हो जाने की वज़े से विराट को पहली बार उनकी जगह खेलने का मौका मिला इस टूर में विराट ने अपना पहला अर्दसतक मारा था और इस सिरीज में भारत की जीत भी होई थी जिसके बाद के कैप्टन बन चुके हैं साल 2013 में विराट को अर्जुन अवार्ड साल 2017 में पदमस्री अवार्ड साल 2018 में राजियू गांधी खेल रतन अवार्ड से भी नवाजा जा चुका है साथ ही आपको बता दे विराट ने लगबग 50 से भी ज़्यादा रिकॉर्ड अपने नाम किय हैं आपको विराट कैसे लगते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं अब बात कर लेते उनके फैमिली मेंबर के बारे में दोस्तों आपको बता दे विराट के फादर का नाम प्रेम कोहली है जो की प्रोपेशन से क्रिमिनल लॉयर थे साथी उनके मदर का नाम सूरज कोहली ह इसे के साथ ही उनके एक भाई और एक बहन भी है उनके भाई का नाम विकास कोहली और उनके बहन का नाम भावना कोहली है आप बात कर लेते हैं उनके गल्फ्रेंड और वाइप के बारे में दोस्तों आपको बता दे विराट के वाइप का नाम अनुस्का सर्मा है इसे के साथ उनकी एक बेटी भी है उनके बेटी का नाम वमीका कॉली है आप बात कर लेते हैं उनकी इंकम और कार कलेक्शन के बारे में दोस्तों आपको बता दे विराट किसी भी T20 मैचेस के लिए 5.5.5 रुपे चार्ज करते हैं ODI matches के लिए 3 lakh रुपे चार्ज करते हैं IPL के per season के लिए 14 करोड रुपे चार्ज करते हैं Brand endorsement के लिए 12 करोड रुपे चार्ज करते हैं और उनकी net worth 700 करोड रुपे के करीब बताई जाती है अब बात कर लिते हैं उनके car collection के बारे में तो number 1 पे है Audi RS5 जिसकी कीमत है 2 करोड रुपे number 2 पे है Audi R8 जिसकी कीमत है 3 करोड रुपे number 3 पे है Audi LMX जिसकी कीमत है 3.5 करोड रुपे number 4 पे है Range Rover Evoque जिसकी कीमत है 2 करोड रुपे अब बात कर लेते उनके हाउस के बारे में, दोस्तो आपको बता दे, विराट मुंबई के ओमकार आपार्मेंट में रहते हैं, इसे के साथ ही उनके घर की कीमत अपरोक्स 37 करोर रुपे के करीब बताये जाती है I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा यदि आप विराट खोली के फैन है तो इस चैनल को कर दीजे सस्क्राइब और बने रही है हमार साथ में और भी ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो इसके लिए आपको नेक्स्ट वीडियो की सेलिबेटी पर चाहिए हमें कमेंट करके जरूर बताएं थैंक्स फूर वाचिंग दीज वीडियो झाल